शेतर में आये दिन चाको बाजी और सरे आम मारपीट जैसी घटनाएं आम हो चुकी है। आरोपियों के होसले बुलंद हो रहे हैं। इसी के चलते पुलिस को अब सडको पर आना पड़ा है। जिससे लोगों में अब पुलिस पर विश्वास और आरोपियों पर खोब दिखा कर कुछ योगों में आपस में विवाद हो गया। जिसके चलते हर नाम सीह अहिरवार एवं अन्य ने राहुल मालवे के उपर लोहे की राड से हमला कर दिया। जिससे राहुल मालवे को गंभिर चोट आई। आरोपी ने राहुल मालवे के गाहल होने के बाद भी मारपिट जिसका वीडियो पूरे शहर में वाइरल हुआ, राहुल को गंभिर हालत में गंज बासुदा के शाष्किय राजियू गांधी जन चिकिस साले ले जाये गया, जहां प्रात्मिक उपचार के लिए यूवक को विदिशा के चिकिस साले में भेजा गया, जहां हालत नाजुक द दौरान एक हरनाम सिंग अहरवार नाम के विक्तिन है, राहुल मालवी को सिर में गंभिर चोट पहुचाई लोही की राड से, जिससे वो अचेत हो गया, और दुर्भाग इसे वो अभी तक अचेत है, और अनाकि उसको वोकाल में हमीजिया अस्पताल में भरती कराया गया ह और अभी वो उसकी हालत में दीरे दीरे सुधार हो रहा है, उसके परिजन उसके साथ में उसके अमराई वगरा पे सभी टेस्ट तो ठीक आक आए हैं, लेकिन वो अचेत है, समभत है उसके किसी ऐसे ऐसे नियूरोलोजिकल कोई प्रॉबलम होई है, जिसकी वज़े से वो अ चैनल घाता का तियार का प्रयोग किया गया है, और इसमें हमने धारा 307 के तहत ही अपरात में की बद्द किया है हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल S24 News, हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले